नमस्कार दोस्तों, मैं जिस साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम आपको batane wale hain कि ऑनलाइन लोन से संबंधित e stamp कैसे बनाया जाता है। यानी दोस्तों अगर आप लोन ले रहे हैं या फिर दोस्तों कोई भी व्यक्ति लोन ले रहा है तो उसके लिए जो e stamp लगता है लोन के लिए पाँच सौ रुपये का, उसको कैसे क्रिएट करना होता है, क्या तरीका होता है, तो इस video में हम उसी जानकारी देने वाले हैं कि आप ऑनलाइन लोन का स्टैम्प कैसे निकालें, उसका क्या तरीका होता है। तो पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पर जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले e stamp निकालने के लिए आपका जो सिस्टम है उसमें आपको इंटरनेट एक्सप्लोरर जो ब्राउज़र है उसको ओपन कर लेना हो। तो जब आप उस ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। अब आपको दोस्तों इसमें सर्च करना है M P I G R dot G O V dot in या फिर दोस्तों डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं MPIGR। इसको जब आप ओपन करेंगे तो आपके सामने जो एमपी गवर्नमेंट की रेवेन्यू डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है वह ओपन होगा। तो दोस्तों आप M P I G R dot G O V dot in जब सर्च करेंगे तो आपके सामने जो ऑफिशियल वेबसाइट है वह ओपन होगा, जो कि कुछ इस तरीके का होगा। तो आप ओपन करेंगे उसके बाद आपको बहुत सारे सर्विसेज पोर्टल की मिल जाएंगे। तो दोस्तों जब आपके सामने वेबसाइट पूरी तरीके से ओपन हो जाएगी तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। अब आपको दोस्तों बहुत सारी सर्विसेज मिलेगा, एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, तो आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक नया टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा, उसमें आपको यूज़र आईडी फिलअप करने के लिए बोला जाएगा और उसके बाद पासवर्ड फिलअप करने के लिए बोला जाएगा, लैंग्वेज, उसके बाद कैप्चा कोड, ये डिटेल्स आपको फिलअप कर लेना है। जिसने अभी तक यूज़र आईडी क्रिएट नहीं किया है उसके लिए लेफ़्ट साइड में पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा चेंज करने के लिए, राइट साइड में नया यूज़र आईडी क्रिएट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा, तो उसको आप क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से पासवर्ड और यूज़र आईडी को फिलअप करके लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैप्चा कोड को फिलअप करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका जो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन हो जाएंगे तो नीचे से चौथा वाला ऑप्शन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का मिलेगा, उस पर क्लिक करके दो ऑप्शंस मिलेगा क्रिएट डीड का, तो आपको डीड ड्राफ्टिंग वाले ऑप्शन पे आके क्रिएट डीड वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। उसके बाद e stamp और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का ऑप्शन मिलेगा, तो ई स्टैम्प्स वाले ऑप्शन को आप क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक डीड आईडी क्रिएट करना होता है, उसमें आपको डिटेल्स लिखना होता है कि e stamp किस लिए ले रहे हैं, तो ई स्टैम्प्स वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करें। उसके बाद इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा डीड नेम में। डीड नेम में आप किस पर्पज़ के लिए ले रहे हैं, लोन के लिए ले रहे हैं, तो Loan Agreement लिख दें। उसके बाद दोस्तों डीड नेम जो भी लिखेंगे वो ठीक है, डीड कंटेंट जो है उसको आप जो भी उसमें लिखेंगे वह प्रिंट होकर आपके e stamp पे आएगा। तो इस तरीके से लिख के फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, deed has been drafted successfully. इस जो नंबर आपको मिलेगा उस नंबर को आप नोट कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर जाना है, ई स्टैम्प्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नॉन जुडिशियल का ऑप्शन मिलेगा, फिर से नॉन जुडिशियल का ऑप्शन मिलेगा। उस पर क्लिक करने के बाद क्रिएट न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तब आपके सामने डीड कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा। डीड कैटेगरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके लोन का जो ऑप्शन मिलेगा उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद डीड टाइप में आकर agreement slash memorandum of agreement इस पर क्लिक कर देना है। इंस्ट्रूमेंट में आपको उस बॉक्स को क्लिक कर देना है जो कि उसके नीचे मिलेगा। उसके बाद दोस्तों अमाउंट ऑफ लोन और डेबिट, तो यहाँ पे दोस्तों जो अमाउंट आप फिलअप करेंगे उसका 0.25% का स्टैम्प ड्यूटी आपके सामने ओपन होगा। तो जैसा कहने का मतलब है कि अगर आपको पाँच सौ रुपये का स्टैम्प चाहिए तो आप उसमें 400 का इंटू कर दें तो जो अमाउंट आएगा उसको आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। कहने का मतलब 500 के लिए 2 लाख और 1000 के लिए 4 लाख और उससे ऊपर का जो भी स्टैम्प आपको चाहिए, जितने भी रुपए का स्टैम्प चाहिए आपको उसमें 400 का गुणा कर देना है और जो अमाउंट आएगा वो डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करेंगे तो उतने रुपए का e stamp आपके सामने जनरेट होगा। तो जैसा कि अभी हम पाँच सौ रुपये का निकाल रहे हैं तो इसमें हम जो उसका अमाउंट है उसको डाल देंगे। तो डालने के बाद नेक्स्ट करेंगे, तब आपके सामने जो e stamp है वो दिखाई देगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं गवर्नमेंट स्टैम्प ड्यूटी पाँच सौ रुपये दिखाई देगा। तो आपके सामने एक ऑप्शन मिलेगा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे किस लिए ले रहे हैं स्टैम्प उसको फिलअप कर देते। तो जैसा कि लोन के लिए तो Loan Agreement लिख देंगे। उसके बाद दोस्तों ई स्टैम्प पर्पस का जो प्रोसेस है उसमें भी लिख दें Loan Agreement. उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो पार्टी टाइप का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा। इंडिविजुअल मतलब किसी एक व्यक्ति के पर्सनल नाम से ले रहे हैं तो उसको फिलअप कर दें, अगर किसी फर्म के नाम से ले रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इंडिविजुअल पे क्लिक करके उसका नाम, उसके पिता का नाम, उसका डेट ऑफ बर्थ, उसका रेसिडेंशियल एड्रेस और postal code, mobile number, photo ID proof, ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप करनी होगी। तो कुछ इस तरीके से आप डिटेल्स को फिलअप कर लें। तो दोस्तों जो भी नाम होगा, जो भी जेंडर होगा, डेट ऑफ बर्थ जो भी होगा, फादर नेम जो भी होगा, जिस डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, जो भी एड्रेस होगा, पोस्टल कोड जो भी होगा, मोबाइल नंबर आपको फिलअप कर लेना। जो भी स्टार है, जिस भी ऑप्शन के आगे स्टार लगा हुआ है उस डिटेल्स को फिलअप करना कंपलसरी है, तो आप उस डिटेल्स को फिलअप कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नंबर का। तो मोबाइल नंबर सही से फिलअप करें। अभी एग्जांपल के लिए हम इसमें लिख रहे हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आधार नंबर आप इसमें सही तरीके से fill up Aadhaar card, PAN card, voter ID कोई भी डिटेल्स फिलअप कर सकते हैं। नंबर ऑफ पर्सन में एक या दो जो भी व्यक्ति होंगे जिसके नाम से स्टैम्प चाहिए उसको फिलअप कर लें। उसके बाद दोस्तों नीचे में पार्टी सेकंड का ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा किस कहाँ पे जमा करेंगे। तो जैसा कि सेकंड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन होगा तो ऑर्गेनाइजेशन में जिस बैंक से आप लोन ले रहे हो उस बैंक का नाम लिख दो। उसके बाद आप इस तरीके से पूरी डिटेल्स को फिलअप करके नंबर ऑफ पर्सन में एक डाल के डीड जो आपने क्रिएट किया है उसको लिख कर वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। उसके बाद दोस्तों नीचे में आप देखेंगे कंज्यूम करने का ऑप्शन मिलेगा, तो कंज्यूम करने के बाद सेव वाले ऑप्शन को क्लिक कर दें। सेव वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद दोस्तों फिर से ओके करने के लिए बोला जाएगा। ओके करने के बाद दोस्तों आपको तीन ऑप्शंस मिलेगा। यहाँ पे ऑनलाइन, चालान और क्रेडिट लिमिट, तीन ऑप्शंस मिलेगा। तीनों में से किसी भी एक तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन मतलब net banking, credit card, debit card, UPI से पेमेंट कर सकते हैं। चालान यानी बैंक के थ्रू पेमेंट करेंगे। क्रेडिट लिमिट मतलब आपने जो लाइसेंस मिला है उसमें अमाउंट पहले से डाल के रखा हुआ है, यानी वेबसाइट के वॉलेट से पेमेंट करना है तो यहाँ पे क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, पेमेंट प्रोसेस is successful. तो अब आपको राइट साइड में साइन आउट का ऑप्शन मिलेगा, तो साइन आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही साइन आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद एक साइन इन का ऑप्शन मिलेगा। साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यूज़र आईडी फिलअप कर देना है, पासवर्ड को फिलअप कर देना है, कैप्चा कोड को फिलअप कर देना है। उसके बाद जो भी लैंग्वेज है उसको सेलेक्ट करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से आपको ई स्टैम्प्स वाले ऑप्शन पे जाना है, नॉन जुडिशियल को सेलेक्ट करना है, जो भी पेमेंट करेंगे वो टॉप में मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल करना है, प्रिंट का एक ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद कुछ देर तक वेट करना है। प्रिंट करने के लिए आप इंटरनेट एक्सप्लोरर को ही यूज़ करें। उसके बाद दोस्तों आपके सिस्टम में जो भी आपने इस वेबसाइट में डिजिटल सिग्नेचर लिंक करके रखा है उसका ऑप्शन मिलेगा। तो कुछ देर तक वेट करें, इस तरीके का ब्लैंक ऑप्शन मिलेगा तो आप वेट कर लें, क्योंकि डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन इस तरीके से मिलेगा, इसको एक्सेप्ट कर लें। उसके बाद रन करने वाले ऑप्शन को क्लिक कर दें। रन करने वाले ऑप्शन को जब क्लिक करेंगे तो कुछ टाइम तक फिर वेट करें। उसके बाद एक पासवर्ड फिलअप करने के लिए बोला जाएगा जो कि आपके डिजिटल सिग्नेचर का होगा, तो डिजिटल सिग्नेचर को सेलेक्ट करें। उसके बाद साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करें, जो भी आपका पिन होगा उसको फिलअप करें। उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, तो आपका जो e stamp है वो डिजिटल साइन हो चुका है। अब आपको एक इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा फिडिलिटी डेमो का, जो कि एक पॉपअप विंडो ओपन होगा। उसमें कुछ टाइम तक वेट करें, जो भी आपका सिस्टम में प्रिंटर अटैच होगा e stamp का, उसका ऑप्शन मिलेगा। तो उस पर प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। प्रिंट करने के बाद दोस्तों तब तक वेट करें जब तक यहाँ पे जो प्रिंट कंट्रोल अप्ली इस तरीके का जो ऑप्शन है उस पर प्रिंट करने के लिए ऑप्शन आ जाए। तो जैसा कि आपको लिखा मिल जाएगा please do not close the window. जब तक यहाँ पे ओके का ऑप्शन ना आए और आपके प्रिंटर से प्रिंट ना निकले तब तक आप इस विंडो को कट ना करें। तो आप देख सकते हैं प्रिंटिंग इन प्रोग्रेस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप एक लोन का e stamp क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दे, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। तो दोस्तों जब आपके प्रिंटर से प्रिंट आ जाएगा तो इस तरीके का एक ऑप्शन आपको लास्ट में मिलेगा, please collect your print out.